नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ श्रिखा महरोत्रा विधासभा चुनाओं में अब कुछ ही महीने बचे हैं प्रदेश में इसका साफ असर भी नजर आने लगा है जनता का भरोसा जीतने और जातिव छेत्री समीकरण बनाने में भी सभी राजनेतिक दल लगे हुए हैं छेत्री समीकरण को सुधारने के लिए सभी दल मैदान में कूद पड़े हैं लगतार सक्रिय चल रही सभी दलों की चुनाओं रैली भी जोरो शोरो से जारी है भाजपा कॉंग्रेस सपा सहीत छोटे दल चुनाओं में अपनी ताकत जोकने में लगे हुए हैं चुनाओं को लेकर जनता का मूड क्या है ये जानने के लिए प्राइम टीवी की टीम भी मैदान में आ गई है देखिए हमारे इस खास रपोर्ट में अब प्राइम यहां पर देखते हैं युवा वर्प की लोग मौवजूद है इससे जानने के प्रयास करते हैं किस बर किसको टींग करेंगे किसका महावल है इनसे जानने के प्रयास कर रहे है आपका नाम पावन सिंग ये बताइए आप अभी जैसे जो महाग चुनाओ आ गया है इसमों आप किसको ओटिंग करना से क्या आपकी रहा है अब मुद्दा हमारा ये है कि क्या नाम है कि योगी सरकार हो चाहे समाजवाती सरकार हो चाहे और भी अन्य सरकारें हो मुद्दा इस दोर में इनके सरकार में हमारा ये है कि महंगाई चरन सीमा पर है इसके उपर सरकार ध्यान नहीं दे रही है बाकी सिर्फ जनता को इधर कभी रामंदीर कभी इधर उधर की बातों में उल्जाक रख रही है इस बार ये बताएं पहुंची क्या महोर लग रहा कि किधर हमाजाई सपा भाजपा बसपा का अंगरेश क्या आपको लग रहा है देखिए हमारा माना यह है कि हम लोगों के लिए सरकार सभी ठीक हैं कोई गलत नहीं है अपने अपने जगह पे हर सरकारों को जिनकी भी सरकार ज्यास बने हर लोगगो ध्यान देना चाहिए कि हमारे जन्ता कि बीच गिल्णार है हमारे जंटा को किस चीज़ की ज़रूरत है सम महंगाई है तोुसे मीडियों के लोग कितने हमारे जा रहे हैं त्रस्त हैं सरकार सिर्फ ये सरकार सिर्फ अमीरों पर और गरीपों पर जान दे रही है यह बताए कि मीडियम वर के लोग मीडियम वर की जंता कहां गई कि यह करते हैं क्या महोल लग रहा चुनाव आगया है और योगी जी कारेकाल के समय पूड़े होने क्या आपको लगता है तो जी कारेकाल तो बढ़िया चला इसमें कोई बात नहीं है यह इस पार लगता है फिर योगी जीक सरकार आएगी आगी लेकिन महांगाई के वज़ा स महांगाई करने करो इसमें बहुत क्लीच इए द्व है पूर से बात फ्रें लाइन ह्डाए इस पार पिसको आप जीता लावचिन धी मुद्द्दाए असे लगए मांगाई कश्रकार से कोई डीकत नहीं है लेकिन मेह समाद्शिया है कि पेट्रोल शॉय को में कि तो इस rashगार बन लोगों को मेंध कर दर्डी को पनाया जाय जिससे की मतलब लोगों को कोई दिक्कत नहीं जब दुद्धी विधान सभा के कई चेत्रों में सरवे की आगट पता यह जला के लोग कवर्मेंट से तो संतुष्ट हैं लेकि महाई महाई से हर बेक्ट संतुष्ट नजर नहीं आ रहा है महाई और बेरोजगारी के मुझतालों के अंदर देखकर काफी आग्रोश नजर आ रहा है रविंद पंडे राहिम तेवी सोनवद्ध उत्तर प्रदेश में 2022 का चुनौल जो है सुरू हो चुका हल जो है तमाम पार्टियां जो है अब रैली करना सुरू कर दी हैं अभी दो दिन पहले जो है पुरवांचल एस्प्रेस का उद्गाटन अरवल कीरी करोद में जहां परधान मंत्री ने किया था वहीं जो है सूबे के पूर्व सीम जो है अखले से आदो भी कल अपने जन सभा को संभोधित किये हैं हमारे बीच में आज हम सुल्तानपूर के परियावल पार्क में खड़े हैं जहां पर कुछ लोग जो है हम इन से जानते हैं कि अगामी 2022 के विधान सभा के चुनाव में क्या मुद्दा रहेगा जो है किसकी सरकार बनेगी हमारे बीच में दादा बैठे हुए हैं दादा यह बतावा कि चुनाव आने वाला है 2022 मारे तो दादा ने यह कहा कि हम मोदी को ही सरकार को चुनाव करेंगे और यह बाई जो है हमाई साथ बैठे हैं इब दादा हमाई साथ हैं दादा पूसते हैं दादा आपकी 2022 इसमें क्या मुद्दा रहेगा चुनाव का वे नहीं करें मोदी को ही ओड करेंगे भारती जंगता पाल्टी के जो है ही रूख रहेगा इस चुनाव में हमाई साथ एक बड़े भाई और वहाएं बाई जो क्या नाम है आपका मेरा संजे निशाद हैं हम देगे मुक्य सानि अगाल के सानी अजये को अब कि इसके माहरा देंगे तपिन हा रहे हैं तो जो है इह इनका फुलन दीवी का व्हुतिने लगवाने देते हैंboat के लोग क्यूंनाई तक कar मुटिना आउनका क्यूनी कर गई है बी उ बीनितू कुछ कर कि गई है इसके और नहीं वे मुकेसानिक थोह आगर वो कहेंगे तब ही हम भारती जनता पार्टी करेंगे नहीं तो अगर वो चुनाव में è खड़े होते हैं उन बीजेपी को ही वोड़ करें देखे जैसे समाजवादी पार्टी इसका अनुए पार्वास प्रुए तो इस लिए बीजेपी सही है जैसे विपच्छी पार्टियां जो है तमाम तरीके के आरोप लगाने भारते जंगता पार्टी पर कि किसानों का सोशालिस्ट में हुआ है अपराद बढ़े हुए हैं बेरोजगारी है जो है महगाई चरम सीमा पर है और जो है इसलिए लोग बहुत से लोग यह कह रहे हैं कि जो है बात की हम दूसरे कोट करेंगे तो इस पर आपको क्या कहना है बीजेपी को जब किसान इतना विरोज कर रहे हैं तो जो दो हजार रुपए मिल ला है उनको छे महिने पर जो भी मिल ला होगा तो वो क्यों ले रहे ना लें फिर इभी तो एक बात है सुविधा भी ले इस तो आप ने देखा कि हमने तमाम लोगों से इस बारे में जानकारी की लेकिन उनका यही कहना है कि हम भारती जंता पाल्टी को ही ओर्ट करेंगे क्या नाम है भई आपका दिनेश औरसिया आगामी विधान सभा का चुनाव आने वाला है तमाम पाल्टी आपनी जो है सरगर्मी या तेज कर दी है करने दीजिए उससे कोई दिक्कत नहीं है योगी जी आएंगे फिर दुवारा लेकिन जो है भी पच्छी पार्टियां कह रही है कि जो है इनके जो है कारकाल में महगाई बढ़ी है पिछले 2011 में जिस तरीके से पिट्रोल कदाम था उससे अच्छा है अभी क्या महगाई बढ़ी है अरे जैसे तनखा बढ़ रही है लोगों का मजदूरी साड़े तीन सुर्पे हो गई है वैसे उसका पिट्रोल का डीजल का हरी चीज का रेट भग रहा है समाजवादी पाल्टी को आप क्यों नहीं लाई करते हैं कुछ हुआ ही नहीं है उसमें अब जो आप कहां पुरुबांचल एक्सप्रेस का प्रधान मंत्री घाटन किया समाजवादी पाल्टी के अख्लिस यादों का या कहना है कि यह मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था जिसको भारती जनता पाल्टी भुना लिए छालू क्यों कामिंक вин कर वायत पहले इनकी सरकार्याई मुआ हाई नहीं प्रोजेक्ट नहीं और नहीं रही है तो आप ने सुना कि जो है, इनका भले ही समाजवाधी पार्टी पूरुवान जलर स्प्रेस को लेकर अपना dream project मान रही है लेकिन उन्हों समाजवादी प्रकार में क्योंने काम करेब भारति जन्टा प्रती ने तीन तीन साल में है तुनाव में बनाएं के किसकी सरकार बनेगी कुछ आप भी वोटर होंगे किसको मनसा आप मन बनाए हुए कोड करेंगे हम जो है अज़ार बाइस का चुनाओ आने वाला है इस चुनाओ में क्या मुद्धा रहेगा इस चुनाओ का सबसे बड़ा मुद्धा होका विकास और महगाई तो 228 कि चुनाओ में किसकी सरकार बन सकते हैं चुनाओ जो है विकास और महगाई पर लड़ा जाएगा जो भी पाल्टी यह दोनों में जीच जाएगी वहीं चाहर準 अब हम सीता कुन घार पर पहुंचे हैं, सीता कुन घार वा है, जहां पर मानता है कि सीता माईया यहां पर हमारे बीत में तमाम लोग मौझूद है, हम इन से यह जानना चाहेंगे, कि आदामी विधान सभा के चुनाओं में, जिस तरीके तमाम पाल्टियां की सरगर्मिया तेज हो चुकी है इस बार इस चुनाव में क्या मुद्दा रहेगा विकास और सबका साथ मुद्दा रहेगा कि महांगाय कोई मुद्दा नहीं है और बुद्दा होती तो लोग गाड़ी नई निकालते ऑर आज कलके बच्चे नोवयक यहां भी जाते बिना ़त Why को यह मुद्दा नहीं दिकास mıता हो मुद्दा रहेगा दूकाश जैसे कि अच्जी बिपच्ची पाल्टिया जो है महाई मुद्धा एक बना ही रहे हैं वहीं बेरोजगारी का उचले और आप सोभागय ओजना देख लें कालोणिया देख लें और महीने भर में दो बार राशन देख लें वे घुटा करें याच तो यह प्राकृतिक की देन है 2 साल करोना काल में गया है इसलिए बच्चे बेरोजगार हुए हैं बाकि ऐसी कुई बात नहीं है अगर बेरोजगारी होती तो यह ट्रेणिंग सेंटर हुआ है बहुते हैं दो वे मामला घरबर हुए कोई मुद्दा नहीं है यह कोई मुद्दा नहीं रहे तो हमारे साथ ये नौजवान साथ ही खड़े हैं हम इस से जानेगे कि इस विधान सभा कि चुनाव में इस समय तो दोनों पार्टियां है अक्लेश जी भी हैं मोदी जी भी है योगी जी भी हैं दोनों आपस में बेड़न हैं जन सभा कर रहे हैं आप लोगों ने देखा इस वरहतारीख को स्री मोदी जी ने हमारे Express Highway पे लेकिन अखलेश यादों का यह कहना है कि जिस पुरवाण चल इसका मोदी जी ने उद्गाटन किया था वो हमारा ड्रीम प्रोजेक्ट पहले से ही था इन्हों ने सिर्फ इसको भुनाने की कोसिस किया है अब डोनों पार्टियां आपस में कुछ भी करें मतलब अकलेश जी ने भी कुछ किया ही था मतलब अकलेश जी ने भी पास किया होगा लेकिन सफल तो मोजी जी ने ही किया सरकार जिसकी है उसी का कारे तो माना जाएगा 2022 का CM कौन बनेगा अब ये तो चुनाव ही करेगा बाकी तो जो अखलेश के साथ हो तो कहेंगे अखलेश जीतेंगे जो योगी के साथ हो तो कहेंगे योगी जीतेंगे बाकी नतीजे ही किलियर करेंगे कि यूपी का सियम कौन बनेगा हमाएं साथ एक चाचा है जो निसाथ पार्टी से बिलांग करते हैं यह अपनी जीव का जो है यह नाव चला करके करते हैं आइए मिनसी यह जानेंगे कि 2022 का जो है चुनाव आने वाला है इस बार इस चुनाव में इस बिधांस भा के चुनाव में उत्तर परदेश का सियम कौन बनेगा है तो 2022 के जो नहीं चुनाव आया वाला अमक के जो नहीं कि सीम बने उत्तर परदेश के अजय को नहीं कि दिया जहां सब पब्लिक सोचे वह दीन जाए इस सरकार से आप को आप तो कोई लाब हुआ कोई फादा है तो आपकी मंसा क्या है किसको करेंगे अपने इनका इनकी बात को सुना इन्हों ने कहा कि जहां सारी पब्लिक जाएगी वहीं हम भी जाएंगे जो है हमारे साथ एक नौजवान साथ ही और जो है आगये हैं हम इन से जाना चाहेंगे कि 2022 का अधामी बिधान सभा का चुनाव आने वाला है इस बार इस चुनाव में क्या मुद्दा रहेगा इस बार जनता को जो रुख है एक दम साफ साफ सीधा सीधा कि इसके तरफ दिखाए दे रहा है क्योंकि अभी जो हालाज चल रहे हैं या जो बीच चुके हैं इससे आप सभी लोग ने देखा क्या क्या क्टिशन आई इस ग्रूप पर क्या क्या तंगे फशाद वगरा वग 40 km पुर्वांचल एस्प्रेस आपको दिया है उन्होंने कहा इस पुर्वांचल एस्प्रेस बनने जो है किसानों मजलूमों उद्दगी जो है यहां पे लगेंगे लोगों का विकास होगा तो क्या आपको भारती जंता पाल्टिकों की विकास नहीं लग रहा है और जैसे क अनते हैं तो हमाएं साथ एक नौजवान साथ ही और खड़े हैं आइए मिन से जानते हैं कि 2000 आगामी विधान सभा के चुनाओं में को इक उस्तरप्रदेश का स्रियम होगा योगी आदितना उन्होंने काफी अच्छा काम किया अब यह इस्प्रेस बना हुआ है और नोजि योगी सरकार में यमना एक्सप्रेस बेतमाम तरीके के विकास हुए है इस बार भी यूपी का सियम योगी आदितनात ही रहेंगे तो हमाएं साथ एक नौजवान साथ ही और आए हुए हैं हम इन से जानना चाहेंगे कि 2022 के चुनाओं में इस बार जो है किसकी सरकार बनेगी क्या मुद्दा रहेगा देखे इस बार यूपा जो है विकास के नाम पर वोट देगा है और हर तरह पार्टियों में यूआ के बारे में काफी खास बात कि जारी है और जहां तक जादिगत समीकरण की बात करें तो इस बार OBC की जो जनगरना की बाती जारी ये भी एक महत् प्रवाई का कहना था यह यूपी का चुनाओं है और इस यूपी के चुनाओं में धर्म और जात का मुद्दा बना ही रहेगा और अपकी यह मुद्दा जो है उत्तर परदेश में ही चलेगा नमस्कार आज हम जिवरे हैं बांदा जिली की पब्लिक से आज हम 2022 के विधान सबाव होने वाजे चुनाओं के बारे में पूछेंगे पब्लिक की क्या रहा है क्या रहा है तो 2022 के आने वारे चुनाओं में यह तैयारियां है क्या रहा है क्या तैयारियां क्या टाई हो रही है और हमारे योगीजी ने काम कीसे थे क कांप text आफ Learn कि यही चाहते हैं कि योगी जे की साचारा है कि लोगवाने बताया कि महंगाई की बारे में कुछी नहीं कर रहा है मैं यही कहना चाहिँ है कि महंगाई की लिए वह जातर ख्याल करें करें नहीं हो गई हैं तुम्या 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 अच्छ लागर अगर आंगे सब करें तो तू अनुष्टर रहेंगे लेकिन व्यान दे पब्लेक की उपर यह थी पर्णिक की जो है राय 2022 के आगामी चुनाव के लिए नाम सुसील कुमार सुसील कुमार जी चुनावी साल है 2022 आप किस पार्टी को समर्तन देना चाहेंगे और कैसा आपकी क्या राय देखे हमाई राय तो यही है जो आने वाली सरकार है वो जनता के लिए कुछ हुआ यहां कि लिए यही सारी प्राब्लम से हुई हैँ काफी दिक्क्तें आई हैं अच्छा आपके क्या उनके student को कि कि ये आपकास करें उसmer के हमारा मुद्दर है कि जो भी विधायक बने हुए वो अपने छेतर में विकास करें और जंता के साथ बड़े अच्छा वर्ताओं करें तरीके का विकास चाहते हैं अपनी छेत्रें बहतर चाहते हैं कि आगा आने वाले कल में भी कोई भी विधायक बने तो जंता के लिए बहतर करें जिसके जंता उसे फिर दुबारा मौका दे क्या पिछले विधायक इने अप कि मुख्मंत्री के वारे में तो देखें यहीं हम सवाल करना चाहते हैं कि हमारे यूपी में तो अखिलेश जादो दी जादा थोड़ा सबस्वाइज रहे हैं और उन्हीं का हम समर्थन कर रहे हैं जागरूप से जग्रूप सेंड जी आप कहा के रहने वाले हैं और साल 2022-90 सा मुख्ध मंतरी अब हम यही चुनेंगे जो आब चल रहा है योग्य दितनाज जी है इनी को चुनना चाहिए क्या मुद्दे हैं आपके चुनाओं को लेकर मुद्दे हमरे हिसाब से सब सही चल रहा हूँ सब आदो शहर में विकास हो गया बड़ी है विकास हो गया रटा मुट्व गया है रोड़े जी सच्छा वेवस्ता सही हो गया सब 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 बतल स्थिक्जित जी चाहरा आप दीघे दभारा देखना से किस तरीके के वीगास किया है मुकमंत्री जी ना हमारे हिसाब से सब बता सही है आपके छेटर में क्या क्या विकास किया है कलोनिया है घर घर से ले नरख कम से कंदुती इन साल से पूरा परवार चला रहो है अब क कितने परसें अच्छा मानते हैं हम सब्सक्राइब नाम अपनों चौधरी है अपनों चौधरी आप नहीं पर रहता हूं डिग्री गालच की बगल में सरकार चाहते हैं और लोगों को केवल अंध्यविस्वास और यह पाखनदवाद पहलाती है और कुछ करती नहीं है सरकार ये और हमें केवल रोजगार चाहिए क्योंकि हम युवा है और हमें नौकरी नहीं मिल रही है जैसे कि आपके छेतर में रोड और स्वास्त को लेकर क्या सुधाएं सारी उपलब दो चुकी है कोई हमें से फायदा ने मिला थोड़ी मुक्त हो तो आपने जाना कि जनता का क्या मूड है और किसकी सरकार आने वाली है लेकिन ये तो जनता का मूड है और आगे कुछ भी हो सकता है कई बदलाव हो सकते हैं और ये चुनाओ के बाद ही पता चलेगा किसमें क्या बदलाव होने वाला है फिलहाल इस रुपोर्ट में इतना ह प्राइम टीवी.